अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे एंड्रॉयड फ़ोन के बारे में। ये टॉपिक होने वाले हैं आज इसके बारे में होने वाले कौन से फ़ोन जो हमारे अनलॉक जो Frp और Flashing है, कौन से फ़ोन हमारे ऑनलाइन फ्लैश होते हैं या अनलॉक होते हैं या Frp होती है, कौन से फ़ोन हमारे ऑफलाइन होते हैं, तो इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो इसके बारे में हम सबसे पहले आपको बता देते हैं, जो हमारे पास फ़ोन ज़्यादातर आते हैं Samsung, Oppo, Vivo, Realme, Redmi और रेडमी जो एम आई एक ही होता है। और यहाँ पर आपके पास नोकिया फ़ोन भी आते हैं और कुछ फ़ोन हुआवे के भी फ़ोन आपके पास अनलॉकिंग या Frp के लिए आते हैं। तो उसका हम कैसे पता करेंगे जो हमारा फ़ोन ये ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो इसके लिए हम पहले हमारे पास हमें जो फ़ोन का मॉडल है उसका हमें एक्यूरेट पता होना चाहिए कि हमारे फ़ोन का मॉडल है क्या। तो आपके आप देखते हो अगर आपके फ़ोन का I M E I है उसमें तो आप उसको I M E I डाल के भी फ़ोन के जो I M E I डाल के भी चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आप जो I M E I dot info I M E I dot info से यहाँ पर आप सर्च करोगे तो यहाँ पर आप I M E I डालोगे तो यहाँ पर I M E I से आपका जो फ़ोन का जो मॉडल है वो एक्यूरेट पता लग जाएगा। और आपका I M E I भी नहीं है तो आपके अगर विंडो टेन है तो उसका आप मॉडल चेक करने के लिए यहाँ पर आप सेटिंग में जाओगे। यहाँ से जब सेटिंग खुलेगी तो यहाँ पर आपने डिवाइस पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पर मेरा फ़ोन है, यहाँ पर एक फ़ोन कनेक्ट है, उसमें लॉक जो फ़ोन है बिल्कुल लॉक में कनेक्ट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे यहाँ पर सी पी एस दो हज़ार एक आ रहा है, तो ये ओप्पो का फ़ोन है। तो इसको हम सर्च करेंगे ओप्पो सी पी एच दो हज़ार एक। सी पी यू टाइप, इसको हम जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो जी एस मरीना है। यहाँ पर आप अगर कोई भी मॉडल चेक करोगे तो ये सबसे अच्छी साइट है। तो इसको हम यहाँ से ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके बारे में सब कुछ यहाँ पर आपको डिटेल मिल जाएगी फ़ोन के बारे में। तो यहाँ पर हमने जो फ़ोन का जो सी पी यू है उसको देखना है। तो यहाँ जो आप प्लेटफॉर्म है यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये चिपसेट है जो कि मीडिया टेक फ़ोन है, जो कि आप आजकल जो हमारे पास ओप्पो, रियलमी कोई भी फ़ोन मीडिया टेक हो तो उसको आप UnlockTool में वन क्लिक में अनलॉक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ये ओप्पो ओप्पो का ब्रांड है।
जैसे ही हम यहाँ पर ओप्पो पे करेंगे तो यहाँ पर आपको ओप्पो रियलमी के लगभग जो सारे फ़ोन हैं यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अगर आपको यहाँ पर भी कोई मॉडल नहीं मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हो। देखिए हम हमारे पास जो सी पी एच दो हज़ार एक फ़ोन है तो उसको हम सर्च करेंगे, जो है ओप्पो एफ पंद्रह है, एफ पंद्रह टाइप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो यहाँ पर ये आ चुका है। तो सिंपल इसके बाद हमने अगर फ़ोन को अनलॉक करना है तो यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट ब्रोम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम टी के फ़ोन को हमें खोलने की ज़रूरत नहीं होती है। सिंपल फ़ोन के जो फ़ोन को ऑफ करके वॉल्यूम अप और डाउन को दबा के रखेंगे और यूएसबी को लगाएंगे तो हमारा फ़ोन यहाँ से वन क्लिक में थोड़ी देर में इंस्टॉल या अनलॉक हो जाएगा। उससे पहले आपके पीसी में यहाँ पर ड्राइवर होनी ज़रूरी है, जो ये वीडियो हमने आपको पहले दे चुके हैं, वो वीडियो देखकर आपने अपने पीसी में जो कंप्लीट ड्राइवर है उनको उनको इंस्टॉल करना है। अगर आपके पीसी में ड्राइवर कंप्लीट रहेंगे तो आपको कोई भी अनलॉकिंग या Flashing में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पर इसी तरह का जो रियलमी का होता है, रियलमी में आर एम एक्स होता है और जो ओप्पो में होता है वहाँ पर सी पी एच होता है। तो सी पी एच से हम ऐसे ही कंफर्म कर सकते हैं जो हमारे फ़ोन का सी पी यू है कौन सा है। तो ये ये फ़ोन जो हमने किया है यहाँ पर ये ऑफलाइन फ़ोन है। अरे ये कोई भी ओप्पो का अगर क्वालकॉम फ़ोन होगा तो वो ऑफलाइन नहीं होगा। अगर कोई पुराना मॉडल है जैसे ओप्पो ओप्पो का है एफ थ्री, ये पुराना मॉडल है तो इसको आप यू एम टी वी और यहाँ पर UnlockTool में भी कर सकते हैं। जो कि लेटेस्ट मॉडल है जो ओप्पो ए थ्री एस है, ये अभी तक इन किसी भी टूल में सपोर्ट नहीं है। वो ओनली जो ओप्पो का ऑथ ऑथ सर्विस होती है वहाँ से ही अनलॉक कर सकते हैं। तो उसको आप परचेज तो नहीं कर सकते, लेकिन वो ऑनलाइन में आ जाता है। उसको बहुत ही हाईली वो जो उसका कॉस्ट है बहुत ज़्यादा है। और आपके पास UnlockTool नहीं है तो कोई इनमें से कोई भी टूल नहीं है तो आप हर सारे फ़ोन को खुद से अनलॉक नहीं कर सकते। और आपके पास ये टूल है तो आप अपने फ़ोन को सेफ अनलॉक कर सकते हैं। बाकी जो एम टी के फ़ोन है इनका जो एस पी फ्लैश टूल से अनलॉक करने का भी प्रोसेस होता है, उसके वीडियो भी हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियो हैं। यहाँ पर आपको हम चैनल भी शो करा देते हैं। देखिए यहाँ पर आप जैसे यूट्यूब पे जाओगे, यहाँ पर आप ए मोबाइल टेक सर्च करोगे, यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा चैनल है और यहाँ पर वीडियोज़ जैसे यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं वीवो वाई बारह सी जो कि एम टी के फ़ोन है, इसको आप एस पी फ्लैश टूल से फ्री में अनलॉक कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी बॉक्स डोंगल या किसी भी टूल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो, यहाँ पर ये बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे, इनको देखकर भी आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ओप्पो एफ पंद्रह फ़ोन है, यहाँ पर एक एस पी फ्लैश टूल से हमने अनलॉक किया है। इसकी वीडियो एक कम, अगर आपको इसको वीडियो सही से देखते हो तो आप इसको सेफली अनलॉक कर सकते हैं।
तो यहाँ पर आप सारे मॉडल को यहाँ से एस पी फ्लैश टूल से नहीं कर सकते, जो कि एम टी के फ़ोन है उसके लिए आपको स्कैटर फाइल होना ज़रूरी है। तो भी आप अपने फ़ोन को सेफली यहाँ पर आप अगर वीडियो को सही से देखोगे तो अपने फ़ोन को अनलॉक कर लोगे। यहाँ पर देख सकते हैं ओप्पो के काफ़ी सारे, ओप्पो, वीवो, रियलमी की काफ़ी सारे वीडियो आपको यहाँ पर मिलेंगी। तो आप इन सभी वीडियो को देखकर आप फ्री में भी अनलॉक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लगभग एट्टी से नाइन्टी परसेंट यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर कितने सारे फ़ोन की जो फ्री की वीडियो है और Flashing की वीडियो है, ये आप देख सकते हो। यहाँ पर आप एट्टी से परसेंट लगभग हमारे यहाँ पर फ्री जो टूल से अनलॉकिंग की वीडियो है यहाँ पर आपको मिलेंगी। तो मैं हम बात करते हैं वीवो के बारे में। वीवो के लगभग आपको यहाँ पर जो ये UnlockTool है इसमें आपको लगभग निन्यानवे परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट फ़ोन के जो मॉडल हैं उसको आप यहाँ से इसमें अनलॉक कर सकते हैं। इसमें आपको लगभग सारे मॉडल आपके जो मेन जो मॉडल होते हैं पर आपको सब कुछ सारे मॉडल इसके अंदर मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे मॉडल हैं, जिसमें जो लेटेस्ट एक्स सत्तर है उसको हम सर्च करेंगे, एक्स सत्तर, एक्स सेवनटीन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो उसका जो, जो लेटेस्ट मॉडल है वही होगा, इसमें वो भी इसमें सपोर्ट है जो अभी तक इसमें आया है। जो कि इसमें फ़ोन आते रहेंगे, इसमें जो अपडेट है दो तीन या हफ्ते के अंदर इसकी अपडेट ज़रूर आती रहती है। हो सकता है जो अभी Oppo A three S phone है जो ऑनलाइन हो रहा है, या ओप्पो का कोई भी कॉल कंपनी इसमें अपडेट आ, आ सकता है। यहाँ पर आप हम आपको दिखा दे सकते हैं कि यहाँ पर आपको क्वालकॉम के फ़ोन भी ओप्पो के कुछ मॉडल सपोर्ट हैं। देखिए यहाँ पर ओप्पो हम सर्च करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको ओप्पो के बहुत सारे न्यू मॉडल भी हैं। तो देखिए यहाँ पर रेनो फाइव फोर फोर जी ये भी ये सारे न्यू मॉडल हैं, इनको आप विदाउट डाटा लॉस अनलॉक कर सकते हैं। ये कुछ चार पांच मॉडल हैं, इनको आप बस इनको ही अनलॉक कर सकते हैं, जो कि इसमें क्वालकॉम के सपोर्ट है। हो सकता है इसमें कुछ दिनों में अपडेट ज़रूर आएगा, तो इससे भी आप उनको भी आप अनलॉक कर पाओगे। तो वीवो के बारे में भी हम आपको दे सकते हैं, यहाँ पर वीवो के सारे लगभग सारे मॉडल हैं। इसके बाद हम बात करते हैं एम आई के बारे में। यहाँ पर आपको देख सकते हैं ये एम आई है। यहाँ पर आप इसे यहाँ से फ्लैश कर सकते हैं और यहाँ से आप देखिए जो ये मॉडल है इनके आप यहाँ से फ्लैश फाइल डाउन यहीं से डाउनलोड करके इनकी UnlockTool डॉट नेट यहाँ पे आप इन सबको कोई मॉडल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से सिंपल यहाँ से आप वर्जन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मीडिया फायर का लिंक है, यहाँ पर गूगल ड्राइव का लिंक है। सिंपल यहाँ से आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका जो फाइल है वो डाउनलोड होने लगेगा। तो यहाँ पर हम सिक्योरिटी में जाएंगे। सिक्योरिटी में हमारे पास फ़ोन आता है कोई रेडमी नाइन ए।
देखिए Redmi nine A nine T यहाँ की जो कि एम टी के फ़ोन है, इसमें एम आई अकाउंट है, तो इसका एम आई अकाउंट ज़्यादातर प्रॉब्लम आती है एम आई अकाउंट और Frp की। तो इसके जो एम टी के फ़ोन है इसको हमें खोलने की ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ से हम अगर आपका फ़ोन रिलॉक हो रहा है तो भी इसको यहाँ से आप एम आई अकाउंट रिलॉक भी फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पर आप reset M I cloud, M I cloud है जो, और डिसेबल एम आई क्लाउड, यहाँ से आपने नहीं करना है, अपने reset M I cloud only इस पर करना है। और बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो ये एम टी के है वहाँ पर आप कोई भी मॉडल सेलेक्ट नहीं करना, यहाँ पर सिर्फ आपने जर्नल में जाना है, नहीं स्पेशल में जाना है और यहाँ से डिसेबल एम आई अकाउंट करना है। अगर आपके पास कोई भी यहाँ पर, पहले इसको स्टॉप करना होगा, पहले हमने स्टार्ट किया हुआ है, पहले डिसेबल एम आई अकाउंट यहाँ से क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपके पास कोई भी एम आई का फ़ोन आता है जो एम आई अकाउंट के लिए, यहाँ पे सिंपल आपका अगर आपका फ़ोन एम आई अकाउंट पे है और वो ऑफ नहीं हो रहा है तो अपने फ़ोन को पहले से कनेक्ट करके रखना है और डिवाइस मैनेजर में देख लेना है। यहाँ पर आपको जो एम आई के फ़ोन का जो मॉडल है वहाँ पर आपको ऐसे भी लॉक में ही पता लग जाएगा आपका फ़ोन का मॉडल है कौन सा। यहाँ पर एम टी पी पोर्ट आएगा, जिस तरह से यहाँ पर ये शो हो रहा है, यहाँ पर एक एम टी पी का शो होगा तो वहाँ पर आपका पता लग जाएगा ये फ़ोन कौन सा है। उसी तरह से आपने उसी फ़ोन के जो सी पी यू को पता करना है, ऐसे ही यहाँ पर सर्च कर सकते हैं उसका मॉडल, जैसे Redmi Note eight, Redmi Note eight Pro, यहाँ पर आप सर्च करेंगे सी पी यू, जी यहाँ पर देख सकते हो जी यहाँ पर हम जी एस एम अरीना देखेंगे कहाँ पे है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जी एस एम अरीना, और यहाँ पर आप देख सकते हो प्लेटफॉर्म, यहाँ पर आपको प्लेटफॉर्म में आपके सारे, यहाँ पर देखिए ये मीडिया टेक फ़ोन है। अगर आप इसको एम आई अकाउंट करोगे तो यहाँ से आपने कोई भी मॉडल सेलेक्ट नहीं करना है, सिंपल यहाँ पर आप एम टी के पे करेंगे और यहाँ से एम टी के यूनिवर्सल और यहाँ से ये स्पेशल, यहाँ पर एक ऑप्शन है disable M I account, simple इस पर क्लिक करेंगे। कोई भी आपके पास एम टी के का जो एम आई अकाउंट वाला फ़ोन हो या Frp हो, तो Frp के लिए हम Frp पे क्लिक करेंगे यहाँ पे और एम आई अकाउंट के लिए यहाँ पे। तो सिंपल अपने फ़ोन को यू एस बी से कनेक्ट करके रखेंगे और तीनों बटन को दबा के रखेंगे तो हमारा फ़ोन जैसे ही रिबूट होगा तो यहाँ से बूट ले लेगा। बूट होने के बाद अपने जो की है उनको छोड़ देना है, तो यहाँ से थोड़ी देर में आपके फ़ोन की जो फाइल्स को यहाँ पर लेकर आपके एम आई अकाउंट को अनलॉक कर देगा। तो यहाँ पर अगर आपका फ़ोन क्वालकॉम है तो क्वालकॉम में यहाँ पर हम आप जाएंगे, यहाँ पर यहाँ से भी आप किसी भी फ़ोन के जहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारे ब्रांड हैं इसमें, यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे ब्रांड हैं। यहाँ पर आपको जहाँ पर रेडमी, शाओमी, ये शाओमी है, यहाँ पर आप मॉडल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आपको केवल क्वालकॉम फ़ोन ही मिलेंगे। यहाँ पर आप मान लो आपके पास फ़ोन आता है हम बड़े मॉडल की बात करेंगे, छोटे मॉडल के बारे में लगभग सभी जानते हैं। और बड़े मॉडल यहाँ पर आप देख सकते हो जो ये है रेडमी नाइन टी और रेडमी नाइन नाइन पावर। यहाँ पर आप इसको सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो लेटेस्ट मॉडल भी है रेडमी नोट टेन। इसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे और सिंपल यहाँ से आपने करना है erase F R P M reset M I cloud और यहाँ पर जो फॉर्मेट रिसेट, आप रिसेट ज़्यादातर फ़ोन यहाँ पर जो एम आई के फ़ोन है हाथ से ही हार्ड रिसेट हो जाते हैं। तो इसको हमने मान लो हमने इसको रेडमी नोट टेन को अनलॉक या एम आई अकाउंट करना है तो यहाँ से हम इसको करेंगे। पहले इसको स्टॉप कर देते हैं, पहले इसके करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये साथ के साथ ही डाउनलोड करता हूँ। यहाँ पर आपको इसकी ज़रूरत पड़ रही है क्वालकॉम यूएसबी पोर्ट की। तो इसके कनेक्ट करने के लिए हम यहाँ पर जो ये टेस्ट पॉइंट है, यहाँ पर आपको टेस्ट पॉइंट भी लगाओ सारे मिल जाते हैं। और यहाँ पे नहीं मिलते तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हो। यहाँ पर शाओमी और नोट टेन हम सर्च करेंगे, नोट टेन। तो यहाँ पर नोट टेन का जो मैं वो यहाँ पर है नहीं, तो यहाँ पर अगर नहीं है तो गूगल पे सर्च कर सकते हैं। मान लें हमारे पास फ़ोन आता है यहाँ पर रेडमी नोट सिक्स प्रो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो इसके टेस्ट पॉइंट यहाँ पर शो हो रहे हैं, इन दोनों पॉइंट को आपने शॉर्ट करना है और बैटरी को पहले से हटा के रखना है। पहले यहाँ पर आपके जो फ़ोन का बैक पैनल है उसको हटाना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पर ये दोनों पॉइंट को शॉर्ट करोगे और यूएसबी को लगाओगे तो यहाँ पर आपके जो हमारे डिवाइस मैनेजर है यहाँ पर जो पोर्ट पोर्ट बनेगा वो क्वालकॉम पोर्ट आएगा। तो सिंपल यहाँ पर अगर क्वालकॉम पोर्ट आएगा तो इसके बाद हम सिंपल स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर सिंपल स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर एक ही क्लिक में जो हमारे एम आई अकाउंट है या इरेज Frp या आपके फ़ोन को जो यहाँ से अगर आप जो फॉर्मेट स्टोरेज यहाँ से आपको ध्यान रखना है, यहाँ से आपका जो फ़ोन का जो पूरा जो सब कुछ भी होगा आपके फ़ोन में सब कुछ उड़ जाए, तो यहाँ से ध्यान रहे आपके इसको उसको कभी भी यूज़ नहीं करना है। यहाँ से फैक्ट्री रिसेट को आप यूज कर सकते हैं और रिबूट टू ई डी एल यहाँ पर आप हो सकता है कुछ दिनों में यहाँ पर ये ऑप्शन आए अभी, लेकिन अभी तक यहाँ पर ये इसमें वर्क नहीं करता है। अगर ये इसमें वर्क करने लगा तो आपने अपने फ़ोन को फास्ट बूट से फास्ट बूट में कनेक्ट करना है तो ये आपके फ़ोन को fast boot to E D L connect कर देगा। तो इसके लिए अगर आपको ये ये सर्विस आपको चाहिए थी, ये सर्विस पेड सर्विस होती है, इसके लिए आपको कोई कोई भी ऑनलाइन वर्क करने वाला बंदा उससे कांटेक्ट करना हो तो आप अगर आपके फ़ोन को जो रेडमी नोट टेन टेन है या कोई भी रेडमी का कोई क्वालकॉम फ़ोन है उसको आपने विदाउट बैक पैनल ओपन किए या एम अकाउंट करना है या Frp करना है, उसको आप अगर करना चाहते हैं तो fast boot to E D L के लिए आपको कांटेक्ट करना होगा, उसके लिए वो कुछ चार्ज ले लेगा। तो यहाँ पर आप बात करेंगे इसके बाद सैमसंग के बारे में।
तो सैमसंग यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारे मॉडल हैं। जो ये मॉडल हैं इसमें लेकर केवल यहाँ पर आप स्नैपड्रैगन देख सकते हो, जो स्नैपड्रैगन क्वालकॉम एक ही बात है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन यही होता है, एक ही होते हैं। जो यहाँ पर आप देख सकते हो जो एम टी के फ़ोन, इन एम टी के फ़ोन और क्वालकॉम फ़ोन को यहाँ जो जो मॉडल इसमें है उनको आप एक क्लिक में Frp कर सकते हैं, जो कि ऑफलाइन में आता है। अगर आपके पास ये UnlockTool है तो लगभग इसमें आप 80% काम को खुद से कर लोगे। आपके पास यू एम टी भी है तो कुछ मॉडल ऐसा भी होता है कि यहाँ पर आपको वर्क नहीं करता है, Flashing में कहीं कहीं पे एरर आता है, यहाँ पर आप Flashing में एरर आता है तो उसको आप यू एम टी से भी कर सकते हो। मतलब कोई भी टूल अपने, मतलब सारे टूल जो अपने जगह सही होते हैं, लेकिन UnlockTool है जो सबसे बेस्ट है, अभी तक ये सबसे अच्छा चल रहा है। तो इसके बाद हमने सैमसंग की Frp के सैमसंग के बारे में बात करेंगे। अगर आप, आपको सैमसंग को फ्लैश करना है तो फ्लैश तो आप उसको खुद से ही कर सकते हैं, कोई भी मॉडल हो। तो सिंपल आपको जो उसकी फ़ाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सैम एफ डब्ल्यू, यहाँ पर आप सैम एफ डब्ल्यू जे वेबसाइट है, यहाँ पर आप कोई भी मॉडल सेलेक्ट करोगे, मान लो ओप्पो, नहीं यहाँ पर सैमसंग की बात हो रही है, जे सात सौ एक। देखिए हमारा आपके पास को मॉडल का पता इसका आसानी से पता लग जाता है। यहाँ पर आपके पास अगर फ़ोन जे सात सौ एक एफ है, जे सेवन कोर, इसको हम सेलेक्ट करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो कंट्री है इंडिया है, इंडिया सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर जो इंडिया की जो फाइल है वो यहाँ पर शो हो जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो ये जो सबसे टॉप पे मिलेगी, यहाँ पर आपको लेट, लेटेस्ट फाइल मिलेगी। लेकिन आपने पहले डाउनलोड करने से पहले आपने जो अपने फ़ोन की जो बाइनरी है उसको चेक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही यहाँ पर ये बाइनरी है <clears throat> एस टू फोर बाइंड, इसमें आप बाइनरी से भी पता लगा सकते हैं कौन सा हमारे फ़ोन की जो बाइनरी है। तभी आपने फ़ोन की जो बाइनरी के हिसाब से ही अपने फ़ोन की फ़ाइल को डाउनलोड करना और यहीं से आप ओडिन को डाउनलोड कर सकते हैं। <clears throat> ओडिन को डाउनलोड करके सिंपल अपने फ़ोन को डाउनलोड मोड में ले जाना है। जिन फ़ोन में तीन बटन होते हैं, वॉल्यूम जहाँ होम बटन होती है, वॉल्यूम डाउन और पावर की और होम की को दबा के रखना तो आपका फ़ोन डाउनलोड मोड में जाएगा। अगर आपके फ़ोन में होम की नहीं है तो अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, वॉल्यूम अप और डाउन दबा के रखना है, यूएसबी को लगाना है। तो वहाँ पर डाउनलोडिंग ऑप्शन का ऑप्शन आएगा तो उस पर आपने कंटिन्यू करना है तो आपका फ़ोन डाउनलोड मोड में कनेक्ट हो जाएगा। तो उसके लिए आपने पहले आपका ड्राइवर भी होना ज़रूरी है। तो ये हो गई सैमसंग की Frp की यहाँ पर Flashing की बात। तो Frp की बात करते हैं, जो यहाँ पर आप क्वालकॉम है, क्वालकॉम एम टी के यहाँ से आप टेस्ट फ़ोन चेक कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर कुछ मॉडल देख सकते हैं, एक्सोनियस, ये मॉडल है एक्सोनियस, यहाँ पर इसमें ये सपोर्ट है, देखते हैं। यहाँ पर आप अगर इसको करोगे तो यहाँ पर पहले इसको ए डी बी ऑन करना होगा, तभी यहाँ पर आप देख सकते हो A D B Odin A D enable A D B, तभी इसको आप कर सकते हैं ए डी बी में। इसके लिए आपको लंबा प्रोसेस होता है, लेकिन इसमें करने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आपको जो पास है एम टी के से अलग, एम टी के या क्वालकॉम फ़ोन से अलग फ़ोन होता है तो उसका या तो आप बाईपास कर सकते हैं या किसी ऑनलाइन एजेंट से आपका Frp को करा सकते हैं। वहाँ से आपका फ़ोन जो एक ही क्लिक में अनलॉक हो जाएगा। तो ये फ़ोन का जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों होता है। Frp का मैटर है जो Flashing आप खुद से कर सकते हैं। और यहाँ पर हम बात करते हैं नोकिया की। यहाँ पर आप देख सकते हैं नोकिया की इसमें मतलब लेटेस्ट मॉडल भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। नोकिया देखिए ये जो एच एम डी मॉडल थे ये सारे इसमें अभी कुछ मॉडल इसमें ऐड हो चुके हैं। ये सी ट्वेंटी ये सारे पहले यहाँ पर एच एम डी से सपोर्ट थे, जो कि इसका कॉस्ट ज़्यादा होता है। इनको यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हो जो एस पी डी फ़ोन है, ये यहाँ पर स्पेक्ट्रम एस पी डी फ़ोन है। इसको अगर आप देखिए यहाँ पर erase only erase Frp कर सकते हैं। यहाँ पर आपको Flashing का ऑप्शन नहीं है, तो अगर आपने फ्लैश करना है इस मॉडल को तो इसको आपने ऑनलाइन ही कराना पड़ेगा। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर Frp है तो सिंपल आपने यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे फैक्ट्री रीसेट, तो यहाँ पर आज के जो Frp है वो भी शायद इससे हो जाएगा। ये हमने चेक नहीं किया, लेकिन यहाँ से चेक करने से पता लगेगा Frp हुई है नहीं। लेकिन जो यहाँ पर जो इसका Frp का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर हाइड है, तो लगता है यहाँ से Frp होगा नहीं, हो भी सकता है Frp हो जाए। लेकिन जो यहाँ पर एक देख सकते हैं नोकिया सी थ्री, ये भी यहाँ पर, ये भी स्पेक्ट्रम फ़ोन है। और यहाँ पर नोकिया सी फाइव और नोकिया जी ट्वेंटी, ये लेटेस्ट मॉडल है, यहाँ पर आप देख सकते हो। Erase Frp factory reset, तो यहाँ पर जैसे इरेज Frp करोगे तो यहाँ से वॉल्यूम अप डाउन से फ़ोन को कनेक्ट करोगे तो Frp कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टेक्नो के फ़ोन, टेक्नो इन्फिनिक्स सारे मॉडल आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको जी की एल जी का भी सपोर्ट मिलता है। और आपके पास UnlockTool है तो आप लगभग 80% अपने फ़ोन को ऑफलाइन अनलॉक कर लोगे। आपको के बहुत ही कम ज़रूरत पड़ेगी कि आप किसी ऑनलाइन एजेंट से बात करके अपने फ़ोन को अनलॉक या फ्लैश कराएं। और बात रही है उसके बाद एम आई अकाउंट की, जो कि इसमें जो सारे फ़ोन तो एम आई अकाउंट के लिए है नहीं। मान लो आपके पास फ़ोन आता है Redmi Note nine Pro, Redmi Note nine Pro C P U, तो यहाँ पर जी एस एम अरीना इसको खोलेंगे।
यहाँ पर प्लेटफॉर्म में आप देख सकते हो, यहाँ पे जो ये क्वालकॉम स्नैपड्रैगन जो इसका लेटेस्ट सीपीयू है, इसका सपोर्ट एक और इसमें नहीं है। तो हमने सपोर्ट में यहाँ पर देख सकते हैं। <clears throat> यहाँ पर आप एम आई में जाएंगे, रेडमी नोट 9, यहाँ पर आप देख सकते हो रेडमी नोट 9, यहाँ पर Redmi Note 9 four G only है और रेडमी नोट 9 यहाँ पर जो एम टी के phone Redmi Note 9 Pro इसमें है नहीं। तो इसको हम, इसको हमने अगर इसका एम आई अकाउंट है या इसको Flashing है, इसको हमने ऑनलाइन ही कराना होगा, जो कि सर्विस सेंटर और टूल होता है, वहाँ से इसको जो Flashing या एम आई अकाउंट होता है। तो ये फ़ोन यहाँ पर आपको लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो उसका फ़ोन है यहाँ से आप इसको ऑफलाइन नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपने यहाँ पर आपकी जो सर्विस लोगे तो वो भी काफ़ी कॉस्टली होती है, तो सर्विस तो यहाँ पर आप इसको लगभग नहीं ले सकते। तो इसके बाद हम बात करेंगे आईफोन के बारे में। इसमें यहाँ पर आप आईफोन को जेल ब्रेक करके यहाँ से आप हेलो स्क्रीन पे यहाँ से विदाउट सिग्नल यहाँ से आप अनलॉक यहाँ से विदाउट सिग्नल बाईपास कर सकते हैं। अगर आपको फ़ोन को विद सिग्नल बाईपास करना है तो उसके लिए भी आपने किसी ऑनलाइन एजेंट से बात करनी होगी, आप हमसे भी करा सकते हैं। तो यहाँ पर आप अगर इनको बाईपास करोगे तो यहाँ से ये विदाउट सिग्नल बाईपास होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आपके फ़ोन कोई फ़ोन आता है, अगर आपके पास कोई फ़ोन आता है यहाँ पर लगभग यहाँ पर ओप्पो, रियलमी और नोकिया, यहाँ पर आपका ओप्पो रियलमी यहाँ पर आपको लगभग कंप्लीट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और वीवो के भी लगभग कंप्लीट यहाँ पर आपको एम टी के फ़ोन मिलेंगे, क्वालकॉम नहीं, क्वालकॉम के कुछ मॉडल जो मैं आपको शो करा दिए। हो सकता है इसमें आने वाले समय में यहाँ पर आपको काफ़ी अपडेट मिलती रहेंगी, यहाँ पर जो अपडेट आती रहती है। <clears throat> तो अपडेट को यहाँ पर हम सबसे पहले UnlockTool को हम डाउनलोड कैसे करेंगे, वहाँ पे हम कैसा बदलेंगे इसका सपोर्ट का। तो UnlockTool सपोर्ट से यहाँ पर unlock tool dot net search करेंगे और यहाँ पर देख सकते हो डाउनलोड पे करेंगे। तो यहाँ पर जो हमारी जो लेटेस्ट अपडेट आती है यहाँ पर हमें पता लगता रहता है कि यहाँ पर देखिए अभी ये अपडेट आई है इम्प्रूव माई क्लाउड, जो माई अकाउंट में यहाँ पर पहले प्रॉब्लम आ रही थी, जहाँ पर देख सकते हो एम आई यू आई जो बारह पॉइंट फाइव यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही थी, उन्होंने इसको फिक्स कर दिया है। यहाँ पर ये एक मॉडल और ऐड किया Redmi Note nine ten, Redmi Note ten. तो यहाँ पर ऐसे ही यहाँ पर ये, यहाँ पर देखिए टेस्टेड, यहाँ पर इन्होंने ये टेस्ट करके यहाँ पर डाला है।
और यहाँ पर ये पोको का कुछ मॉडल है, यहाँ पर ये जो ये अपडेट देते हैं यहाँ पर आपको शो कराते रहते हैं। देखिए जेड ई टी यहाँ पर आपको अगर आप चेक करोगे तो काफ़ी सारे यहाँ पर अपडेट दो तीन दिन में यहाँ पर आप अपडेट डालते रहते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अगर इसको डाउनलोड करोगे तो तो अपने यहाँ पर लेटेस्ट सेटअप को यहाँ से सबसे टॉप पे जो यहाँ पर लिंक मिलेगा उसके डाउनलोड करना है। यहाँ पर आपको गूगल ड्राइव, मीडिया फायर, इन दोनों के यहाँ पर लिंक मिल जाएगा। मॉडल को कैसे चेक करेंगे, इसमें सपोर्ट है या नहीं, इसके लिए हम सपोर्ट मॉडल पर क्लिक करेंगे और सपोर्ट मॉडल इसमें जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर M I, Samsung, Huawei, Vivo और V smart, Nokia, Meizu, L G, Infinix और इससे अलग भी बहुत सारे इसमें सपोर्ट होते हैं। मान लो हमारे पास कोई फ़ोन आता है इन्फिनिक्स का या कोई भी पोको या शाओमी, एम आई, नोकिया कोई भी, मान लो हमारे पास कोई फ़ोन आता है वीवो का, वीवो वाई पचास, तो यहाँ पर आप वीवो वाई पचास को और इसके बाद इंटर करेंगे तो इसमें पता लग जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे हमने यहाँ पर सर्च किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर इसका जो है सब कुछ इस यहाँ पर चिप कौन सा है या इसमें सपोर्ट है या नहीं, या इसमें आप क्या क्या कर सकते हैं। यहाँ पर आप इरेज Frp यहाँ पर फ्लैश भी कर सकते हैं, फैक्ट्री रिसेट कर सकते हैं, वाइट ई एफ एस कर सकते हैं, रिस्टोर ई एफ एस कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको ये यहाँ से आपको सपोर्ट का पता लग जाता है कि हमारे जो टूल है इसका सपोर्ट है या नहीं। तो ये भी यहाँ पर जो, जो भी इसमें जो भी इसमें सपोर्ट है वो सब आप खुद से ऑफलाइन कर सकते हैं। अगर आपके पास UnlockTool नहीं है तो आप किसी से कराओगे तो वो भी ऑनलाइन में ही आ जाएगा, क्योंकि आप उसे किसी दूसरे बंदे से टीम व्यूअर के थ्रू करा रहे हैं तो वो ऑनलाइन ही हो जाएगा। अगर आपके पास UnlockTool है या यू एम टी है, एम आर टी है, तो आप उनसे काफ़ी फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपके समझ में आई हो, अगर आपके इस वीडियो में कुछ रह गया तो आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। और वीडियो अच्छी लगी, आपके कुछ काम आई, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें जिससे हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for watching, bye bye.